है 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 इस वीडियो में देखने वाले हम पॉसर नमबर 6 5.4 तो 5.4 में हमने एक मेथड सिखा था लॉंग डिविजन मेथड इसक्वेर रूट फाइंड करने का वह क्या बोल रहा है कैसे करना है कैसे नहीं करना है वह हमने आपको एक्स्प्लेइन कर दिया वर यह यह वर्ट प्रौलम है इसको वर्ट प्रौलम की तरह लगें थीन मैथड है हमारे स्क्वेर रूट अगर पूछे लगाने के लिए कोई सभी मैथड लगा सकते हैं देखते हैं कोह स्कूर फेंड इडल लेंद ऑफसाइड लेंद स्टेC rounds आ इस square का एरिया इतना है स्क्वेर का एरिया दे रखा है उसकी लेंद निगालनी कोशन इस चेप्टर में आया जरूर है बट इससे जरूरी नहीं है इसी से सोर्फ हो रहा है तो हमें पता है एरिया एंड पेरिमेटर हमने बहुत टाइम से पढ़ रखा है तो कर देंगे लेट दा लेंथ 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 ओफ लेंथ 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 अब area of a square area area of a square क्या होता है side into side means x multiply x side कर दिना हमने ले तो x square और area हमें दे रखा है कितना दे रखा है 441441 तो इसका मतलब x is square root of 441 का हमने square root प्राइं करना है method हम को इससे भी लगा सकते हैं तो एक्स बराबर हमके ऐसे लिख सकते हैं वह हम factors की form में करेंगे 441 प्रायम कराई जैसन स्टू से नहीं जाएगा 3 से 3 से जा रहा है 331 जा 3 4 3 7 3 7 3 7 3 4 7 7 7 7 पिर आगे हमारे 3 से जा रहा है 5 और 3 से जा रहा है 3 3 4 जा एंड 3 9 जा फिर 7 7 7 जा एंड 7 इस टाइप से तो मींस 441 हमारे क्या रहा है 3 multiply 3 multiply 7 multiply 7 answer के आगया 3 multiply 7 तो मींस 21 तो मींस centimeter यह हमारी साइड रही सेंटिमेंट रिस टाइप से कोशन था कोशन हमारे 5 से इस से मतलब नहीं है बड हमें solve कैसे करना वह महत्व रखता है इसके लिए तो मैंने आपको पताय है हम let the square of side यह करेंगे और एरिया दे रखा है एरिया हमारा x into x हो जाएगा हम जानते भी है और हमने let कर रहा तो side into side तो area दे रखा था हमने square root find करते है तो side बड़ी प्यार के साथ आईए बाकि हम next question 7 question next video में रखते है धन्यवाद